Hi guys, welcome to this video. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ गरम मसालेदार टेक्निकल अपडेट्स के बारे में। और जब मैंने यहाँ पे कह दिया कि गरम और मसालेदार, तो फिर redmi का नाम आए बिना कैसे रह सकता है। Redmi के फ्लैगशिप स्मार्टफोन की हम न्यूज़ तो वैसे काफ़ी ही टाइम से सुन रहे हैं, रूमर्स भी इतने निकल रहे हैं, इतने अच्छे स्पेसिफिकेशन पता चल रहे हैं, तो बात किए बिना तो रह भी नहीं सकते हैं। और एक जो नई खबर यहाँ पे सुनने को मिली है वो ये है कि redmi ने यहाँ पे एक नया अपना लेटेस्ट टीजर जारी किया है चाइनीज वेबसाइट पे Redmi X phone के नाम से, जिसमें इस फोन की जो पिक्चर है वो बिल्कुल क्लियर यहाँ पे दिखाई दे रही है। फ्रंट साइड में आपको नॉचलेस डिस्प्ले देखने को मिल रहा है popup selfie कैमरा के साथ। साथ ही में आपको इसमें ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल रहा है। और थर्ड चीज यहाँ पे कोई भी रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि redmi के इस Redmi X में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का टेक्नोलॉजी देखने को मिल सकता है। बात करें अगर कुछ और स्पेसिफिकेशन की पिक्चर के अलावा, तो प्रोसेसर जैसा कि हम यहाँ पे सुनते ही आ रहे हैं कि स्नैपड्रैगन की 855 चिपसेट के साथ आपको ये redmi का Redmi X flagship smartphone देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बात है अगर यहाँ पे ट्रिपल रेयर कैमरा की, तो इसमें फर्स्ट कैमरा आपको देखने को मिलेगा 48 मेगापिक्सल का, सेकंड होगा यहाँ पे 8 मेगापिक्सल का और थर्ड हो सकता है यहाँ पे 13 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस। नेक्स्ट और कुछ बात अगर यहाँ पे करें तो इसमें आपको 6.4 या फिर 6.39 इंचेस का अमोलेड स्क्रीन देखने को मिल जाएगा। बात अगर बैटरी की तो 4000 एम एच की बैटरी के साथ आने वाला है फास्ट चार्जिंग के फीचर। अरे एक मिनट, फास्ट चार्जिंग ही नहीं, वायरलेस चार्जिंग के फीचर के साथ आने वाला है। एनएफसी भी आपको इसमें देखने को मिलने वाला है। एक मिनट, मतलब वायरलेस चार्जिंग और एनएफसी भी दोनों यहाँ पे redmi के इस Redmi X में। मैं तो थोड़ी डाउटफुल हूँ यहाँ पे कि सच में वायरलेस चार्जिंग और एनएफसी, एनएफसी क्या इस प्राइस पॉइंट पे आ सकता है, क्योंकि प्राइस जो यहाँ पे सुनने में आ रहा है वो सुनने में आ रहा है 20 से पच्चीस हजार का प्राइस पॉइंट। ऐसा बोला जा रहा है कि जो ये redmi का Redmi X phone होगा वो स्नैपड्रैगन के 855 चिपसेट का सबसे चीपेस्ट स्मार्टफोन होगा, तो फिर उसमें वायरलेस चार्जिंग और एनएफसी का होना थोड़ा सा यहाँ पे डाउटफुल है। नेक्स्ट अगर हम चले फोन के लॉन्च की तरफ तो ये सुनने में आ रहा है कि Redmi X 14 मई को चाइना में लॉन्च हो सकता है। तो अगर लॉन्च हो जाएगा तो वैसे ही सारे स्पेसिफिकेशन हमें क्लियर हो ही जाएंगे। लेकिन अब अगर बात है यहाँ पे Redmi X के चाइना लॉन्च की, तो आपको एक बात तो याद ही होगी कि काफी टाइम से हम पोको F2 के बारे में भी सुन रहे हैं। पोको F1 का सक्सेसर है, स्नैपड्रैगन के 855 चिपसेट के साथ ही सुनने में आ रहा है। और अब जो ये Redmi X के स्पेसिफिकेशन है काफी कुछ मिलते जुलते हैं यहाँ पे, तो 99% पॉसिबिलिटीज ये है कि जो ये Redmi X चाइना में लॉन्च होने वाला है वही इंडिया में लॉन्च हो सकता है पोको F2 के नाम से। आपको क्या लगता है कि क्या Redmi X Poco F2 के नाम से इंडिया में लॉन्च हो सकता है या फिर नहीं। जो भी आपकी राय है जरूर से शेयर करें मेरे साथ नीचे कमेंट्स बॉक्स में। और अगर आप नए हैं तो नीचे दिख रहे लाल बटन पर क्लिक करके प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, साथ ही में जो घंटे का आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। और उसी के जस्ट पास में एक छोटा सा लाइक का बटन है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए and keep watching the video is about to begin. Guys download कीजिए Nostragamus Pro एप्लीकेशन को, बहुत ही कमाल का एप्लीकेशन है, घर बैठे आप यहाँ पे अर्निंग कर सकते हैं। डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी, तो चलिए डाउनलोड कीजिए Nostragamus Pro। अब हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे redmi की तरफ से एक और न्यूज़ आ रही है। जिन लोगों को Redmi Note 7 Pro बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है उनके लिए एक गुड न्यूज़ है कि Redmi Note 7 Pro का एवेंजर्स एडिशन भी बहुत ही जल्दी आने वाला है। अब जब हम बात कर रहे हैं redmi की, तो उसको टक्कर देने के लिए realme का नाम कैसे नहीं आएगा। मुझे ऐसा लगता है कि redmi की ब्रांड को realme एक सही मायने में यहाँ पे कंपटीशन दे रही है, इसलिए चाइनीज वेबसाइट पे ही realme ने भी अपने नेक्स्ट स्मार्टफोन का एक टीजर लॉन्च किया है realme X के नाम से। इस टीजर में भी आपको एक नॉचलेस स्क्रीन का फोन दिखाई दे रहा है, popup selfie कैमरा के साथ। बहुत ही खूबसूरत फोन ये दिख रहा है Redmi X की तरह। लेकिन अब ये जो realme का टीजर यहाँ पे लॉन्च हुआ है उससे थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट हो गया है, क्योंकि एक्चुअली हम सुन रहे थे कि realme की तरफ से भी फ्लैगशिप स्मार्टफोन आने वाला है, तो फ्लैगशिप स्मार्टफोन में तो स्नैपड्रैगन की 855 की चिपसेट होनी चाहिए। तो यहाँ पे realme X Pro करके भी एक फ़ोन टीज हो रहा है जिसमें स्नैपड्रैगन के 855 की चिपसेट दिख रही है, और यहाँ पे realme X भी टीज हो रहा है जिसमें स्नैपड्रैगन की 730 की चिपसेट यहाँ पे दिख रही है। तो हो सकता है कि popup selfie कैमरा के साथ जो realme X है वो थोड़ा सा लोअर वर्जन हो स्नैपड्रैगन की 730 के साथ, और जो realme X Pro है वो थोड़ा सा अपर वर्जन हो फ्लैगशिप स्मार्टफोन की तरह। बात अगर कुछ और स्पेसिफिकेशन की तो प्रोसेसर तो मैंने आपको बता दिया है। कैमरा सेटअप की बात करें तो डुअल रियर और ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप के साथ आ सकता है, जिसमें प्राइमरी सेंसर आपको 48 मेगापिक्सल का ही देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पे वाइड एंगल हो सकता है या फिर टेलीफोटो लेंस आपको देखने को मिल सकता है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलेगा realme के इस नेक्स्ट फोन में। बात करें कुछ और फीचर्स की तो 6.5 इंचेस का AMOLED स्क्रीन आपको इसमें देखने को मिलेगा। 3600 से 3700 mAh तक की बैटरी आपको इस फोन में देखने को मिल सकती है, वूक के फ्लैश चार्ज के सपोर्ट के साथ, साथ ही साथ 50 वॉट के फास्ट चार्जर के साथ ये फोन आने वाला है। एक और बात यह है कि ये फोन भी पहले चाइना में ही लॉन्च होगा, तो स्पेसिफिकेशन वगैरह और भी ज्यादा यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। बात है अगर प्राइस पॉइंट की तो ये फोन यहाँ पे 25 से लेके अट्ठाईस हजार के प्राइस पॉइंट पे दिख रहा है। बेस वेरिएंट जो छह जीबी वाला होगा वो।
और जो अपर वेरिएंट है आठ जीबी का, वो शायद तीस हज़ार के आसपास आपको देखने को मिल जाए। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या realme का ये जो तीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पे टीज हो रहा है popup selfie कैमरा वाला फोन, वो redmi के X को कॉम्पीट कर पाएगा या फिर नहीं? जो भी आपकी राय हो शेयर करना जरूर है मेरे साथ नीचे कमेंट्स में। और अगर आपके पास कुछ और इन्फॉर्मेशन है realme के और redmi के इन फोन्स के बारे में तो वो भी जरूर से शेयर करें नीचे कमेंट्स में। गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। नेक्स्ट अपडेट जो है वो यहाँ पे वापस से realme की तरफ से आ रही है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग लीक्स आ रहे हैं realme u2 phone को लेकर के। हो सकता है फोन आपको मई में लॉन्च देखने को मिल जाए। Realme u2 है, redmi की Y सीरीज को टक्कर देगा ही। Redmi Y3 आया है बत्तीस मेगापिक्सल के selfie कैमरा के साथ, तो realme u2 भी आपको दिखेगा बत्तीस मेगापिक्सल की selfie कैमरा के साथ। अभी कब लॉन्च होगा इसकी डेट कुछ क्लियर नहीं है, लेकिन जैसे ही डेट क्लियर होगी आपको जरूर से अपडेट मिलती रहेगी, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Realme हो गया, redmi हो गया, तो अब नेक्स्ट अपडेट यहाँ पे निकल के आ रही है सैमसंग की तरफ से। सैमसंग की ए सीरीज का सैमसंग Galaxy A80 भी यहाँ पे मई महीने में लॉन्च होने वाला है, जिसमें हमें स्नैपड्रैगन का 730 का प्रोसेसर देखने को मिला और साथ ही साथ ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिला जो कि ट्विस्ट मैकेनिज्म पे यहाँ पे वर्क करता है। ये फोन भी इंडिया में मई के महीने में ही लॉन्च हो रहा है। और नेक्स्ट जो सैमसंग की गैलेक्सी का एम सीरीज का फोन है Galaxy M40, उसके बारे में भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग लीक्स आ रहे हैं कि ये फोन भी आपको मई के महीने में ही लॉन्च देखने को मिले। नेक्स्ट न्यूज निकल के आ रही है यहाँ पे रिलायंस jio की तरफ से। आपने अमेज़न सुना है, आपने फ्लिपकार्ट सुना है, लेकिन अब आप बहुत ही जल्दी jio की तरफ से super app भी सुनने वाले हैं। जी हाँ, यहाँ पे रिलायंस jio जो है वो एक एप्लीकेशन यहाँ पे डेवलप कर रहा है super app के नाम से, जिसमें आपको सौ से ज़्यादा सर्विसेज देखने को मिलेगी और तगड़ा कॉम्पीट करेगा ये जो अमेज़न और फ्लिपकार्ट जैसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है उनको। ये जो jio का super app है ये ऑनलाइन टू ऑफलाइन एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म होने वाला है, जिसमें आप ऑनलाइन बुकिंग भी कर सकते हैं, पेमेंट्स की सुविधाएं भी आपको इस ऐप में देखने को मिल जाएगी। तो आपको क्या लगता है jio के super app के बारे में? क्या आपको लगता है लॉन्च होने के बाद ये अमेज़न और फ्लिपकार्ट जैसे एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म को कंपटीशन दे पाएगा या फिर नहीं? जो भी राय हो शेयर करना है नीचे कमेंट्स बॉक्स। नेक्स्ट अपडेट निकल के आ रही है one plus सेवन की तरफ से। बहुत ही एक्साइटेड लॉन्च है one plus सेवन सीरीज का। one plus सेवन और one plus seven pro fourteen मई को रिलीज होने वाले हैं और लॉन्च से पहले यहाँ पे कुछ अपडेट्स निकल के आई है गीक बेंच की वेबसाइट पे, जिसमें यहाँ पे क्लियरली देखा जा रहा है कि जो ये pro वर्जन होने वाला है इसमें आपको बारह जीबी रैम वेरिएंट तक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ इसमें आपको नॉचलेस स्क्रीन देखने को मिल सकता है, popup selfie कैमरा देखने को मिल सकता है। कितना सच है कितना झूठ है वो तो लॉन्च के बाद हमें पता चल ही जाएगा। और कुछ बात करें तो स्नैपड्रैगन के 855 चिपसेट है, ऑक्सीजन ओएस पे वर्किंग है, Android 9 पाई आपको इसमें देखने को मिलेगा, चार हज़ार एक सौ पचास एम एच की बैटरी है, ऑफकोर्स फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट करेगा, छह जीबी रैम आठ जीबी रैम तक आपको देखने को मिल सकता है, यूएसबी टाइप सपोर्ट देखने को मिल सकता है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे अपडेट निकल के आ रहा है google pixel के मिड रेंज फोन्स की तरफ से, जो कि होने वाले हैं pixel 3a और pixel 3a XL।
ये भी आपको मई के महीने में ही लॉन्च देखने को मिलने वाले हैं। सात मई को इनका ग्लोबल लॉन्च होने वाला है और इंडिया में फ्लिपकार्ट पे लॉन्च होने वाले हैं आठ मई को। बात है अगर कुछ स्पेसिफिकेशन की तो google pixel 3a में आपको 5.6 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है स्नैपड्रैगन की 670 चिपसेट के साथ। और वही बात है 3a XL की तो उसमें आपको 6 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है स्नैपड्रैगन की 710 चिपसेट के साथ। नेक्स्ट और लास्ट अपडेट हमारे पास निकल के आती है अमेजॉन की तरफ से। अमेजॉन की सुपर समर सेल यहाँ पे स्टार्ट हो रही है चार मई से लेके सात मई तक। इसमें आपको बहुत सारे स्मार्टफोन्स पर डिस्काउंट्स ऑफर्स देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ पेन ड्राइव हो गए, हेडफोन हो गए, स्पीकर्स, लैपटॉप बैग्स, इन सभी पे आपको डिस्काउंट्स देखने को मिल जाएंगे। और इस बार अमेजॉन ने कॉम्बिनेशन किया है एसबीआई बैंक के क्रेडिट और डेबिट कार्ड के साथ। तो आज के टेक अपडेट्स में इतना ही है। जो मेजर क्वेश्चन है वो है realme x और redmi x को लेकर के। जो भी आपकी राय हो प्लीज मेरे साथ शेयर करते रहें नीचे कमेंट्स बॉक्स में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें mktechnical को, डाउनलोड करें Nostra Gamer Pro को। हम मिलेंगे इस तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। Till then, bye and thanks for watching.